कोलकत्ता कांड के घिलाफ देश भर में आक्रोश है, सभी लोग जल्द से जल्द पीडिता को इंसाफ दिलाने की मांग कर रहे हैं। उसी करम में जनपद उदम सिंग नगर के जस्पूर में आईयम इंडियन मेडिसकल एसोसियेशन के पदाधिकारी ने जस्पूर समुदाइक स्वास्त केंदर में एकत्रित होकर डॉक्टरों ने OTP, OPD कारेका बहिसकार कर केंडल मार्च निकाला, साथ ही हातों में तख्तियां लेकर केंडल मार्च भी निकाला, जस्पूर समुदाइक स्वास्त केंदर अधिकशक डॉक्टर देरेंदर मोहन गहलोत भी शामिल हुए, आईयमे नगर अध्यक्ष डॉक्टर MP सिंग चौहान का कहना है कि पीडिता और उसके परिवार को जल्द से जल्द नयाय दिलाए ज जैपूर समुदाइक स्वास्त केंदर अधिकशक डॉक्टर विरेंदर मोहन गहलोत ने पश्चिम बंगाल सरकार और कानून विवस्ता पर सवाल उठाते हुए सरकार को बरखास्त करने की मांग की है, मैला डॉक्टर को शरदांजली अर्पित की जस्पूर से प्रदीप श इस घटना को उजागर करने के वजाए तो आज उसी के दुरोध में आये में जस्पूर एवं प्रिया में एक एस्विशन उत्राखन के द्वारा ये दुरोध प्रदर्शन के लिए एक मांग इंकाला गया जिसमें हम मौमिता अट्याकान वाले इतने भी अपरादियां को चाते हैं जदा उसके बाद जो अस्पिताल में तोड़ फोड़ की गई इसके लिए केंसरकार से चाते हैं ये बहुती सत्त कानून बने इससे के अस्पितालों में जो है तोड़ फोड़ना की जाए और डाक्टरों को और पैरा मेडिकल स्टाफ जो 24 गंटे देश की सेवा म जनता के सिवा में लगे रखते हैं उनको सुरक्सा मिले और मॉमिता को लिया गया था ये वेडिकल टॉलिज में टीवी चैस्टी पीजी की पढ़ाई कर रही जो जरिंदगी के साथ पलतकार किया उसे निर्चन सश्या की गई उसकी बिलोध में किया गया है ये हमारे सेंट प्रणी का कार्य भाइज कार किया उसके बाद हम सरकारी स्टाल जद्पूर से वजार्द होते हुए दुबाद चोग टागे दुबाद पर हमने जाकर दॉक्तर मोमिता दिम्याद को सरधानजली अकित्ती तक बाद हम सान्तीपूर पर यहां पर जो में का मोड़ा है इस जो